Hello everyone, good morning. स्वागत है आपका online benchers defence by Exampur पर। मैं आपका जीएस मेंटर gyan prakash jha आपके सामने पॉलिटी की अगली क्लास लेकर। और दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं constituent assembly यानी कि संविधान सभा, यानी कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कैसे फॉर्मुलेट हुआ, कैसे तैयार हुआ, कैसे बना और उसे कब अडॉप्ट किया हमने, कब उसे लागू किया, इन सभी तथ्यों के बारे में हम लोग आज देखने वाले हैं। तो सभी बच्चे सेशन को एक बार शेयर कर दीजिएगा, सभी बच्चे सेशन को लाइक कर देंगे, फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को। दोस्तों आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ रहे हैं यानी कि जो संविधान सभा आज हम लोग पढ़ेंगे, इससे रिलेटेड एमसीक्यूज यानी कि इससे रिलेटेड सवाल मैं आपको कल की क्लास में करवाऊंगा। तो आप लोग सेशन को बहुत ही ध्यान से देखिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। यहाँ से आपके परीक्षा में यानी कि आपके एग्जाम में यहाँ से सवाल बनते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सभी बच्चे एक बार सेशन को शेयर कर देंगे। गुड मॉर्निंग गोलू जी, हरिओम जी। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि ऑनलाइन बेंचर्स की टीम के द्वारा आपके लिए कुछ बैचेस लॉन्च किए गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर cds 1 2022 के लिए एक एस्पायर बैच आया हुआ है जिसमें कि टू फिफ्टी प्लस पीडीएफ्स आपको दिए जा रहे हैं, डाउट सेशन दिया जा रहा है, लाइव क्लास है थ्री फिफ्टी प्लस, कंप्लीट बुक आपको पीडीएफ फॉर्मेट में दिया जा रहा है और 5000 से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस इस बैच में करवाए जाएंगे। इसकी जो क्लासेस है आज से स्टार्ट होने वाली है, है ना। तो आप लोग इससे जुड़ सकते हैं इस बैच से, इन नंबर पर कॉल करके और इस, इस नंबर पर व्हाट्सएप करके। इसकी प्राइस यहाँ पर देख सकते हैं थ्री फोर डबल नाइन है, बट अगर आप ये कोड यूज करेंगे जी वाई एन वन जीरो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। सेम इसी प्रकार AFCAT का भी बैच लॉन्च किया गया है जिसकी प्राइस वन ट्रिपल नाइन है। ये सेवेंटी फाइव डेज का मास्टर कोर्स है। इसके बाद C D S O T A twenty twenty two के लिए भी बैच लाया गया है जिसकी प्राइस है टू ट्रिपल नाइन और यहाँ पर भी आपको इस कोड को यूज करने पर डिस्काउंट मिलेगा। बाकी capf के लिए एक्सपीडिशन बैच है, है ना, इसके फीचर्स आप देख सकते हैं, इसकी प्राइस भी थ्री फोर डबल नाइन रखी गई है। तो ये सभी बैचेस जो हैं स्टार्ट हो रहे हैं आज से। आप इन बैच से इन दिए गए नंबर्स पर कॉल करके आप जुड़ सकते हैं या इस नंबर पे व्हाट्सअप करके आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को। आज का हमारा टॉपिक है constituent assembly, ठीक है। तो देखिए constituent assembly से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं उन मुद्दों की हम लोग चर्चा करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो सबसे पहली बात याद रखिएगा, जो संविधान सभा है, इसी संविधान सभा ने हमारे देश के संविधान को क्या किया था, बनाया था। ठीक है, जो संविधान सभा के निर्माण की जो प्रक्रिया है कैसे शुरू होती है, कौन कौन से लोगों के द्वारा संविधान सभा के संविधान सभा की मांग रखी जाती है, इसकी भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो याद रखेंगे, सबसे पहले हमारे देश में एक व्यक्ति हैं थे जिनका नाम है महात्मा गांधी। उन्होंने 1922 में यानी कि 1922 में सबसे पहले संविधान सभा की मांग रखते हैं, फॉर्मली रखते हैं वो, ठीक है, लेकिन औपचारिक रूप से रखते हैं। लेकिन याद रखिएगा, जो संविधान सभा का जो एक्चुअल मांग सबसे पहले रखा गया वो किसके द्वारा रखा गया, यहां पर देखिए जितने भी फैक्ट्स हैं इन सभी फैक्ट को आपने ध्यान से सुनना है, ध्यान से समझना है। देखिए यहां पर लिखा गया है कि इन 1934 यानी कि 1934 में, 1934 में एम एन रॉय ने सबसे पहले constituent assembly की मांग रखी थी। ठीक है, सबसे पहले किन्होंने रखी थी, तो याद रखिएगा 1934 में एम एन रॉय ने सबसे पहले संविधान सभा की मांग रखी। और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार आपके एग्जाम में यहां से सवाल पूछा जाता है। कांग्रेस पार्टी के द्वारा यानी कि जो उस समय देश की जो सबसे बड़ी पार्टी हुआ करती थी उसका नाम क्या था, उनका नाम था इंडियन नेशनल कांग्रेस। और दूसरी जो सबसे बड़ी पार्टी थी वो कौन थी, मुस्लिम लीग। ठीक है, तो आप लोग कमेंट में यह बताएंगे कि मुस्लिम लीग जो है उसकी स्थापना कब और कहां पर हुई थी, आप लोग ये कमेंट में बताएंगे। हरिओम जी, पॉलिटी के लिए जो सबसे ठीक ठाक बुक है, सबसे जो अच्छी बुक है वो आप एम लक्ष्मीकांत की किताब आती है, आप उस किताब को पढ़ सकते हैं अच्छे से। अगर आपने पढ़ लिया तो आपके मतलब सवाल जो हैं रहेंगे नहीं। ठीक है, आगे की बात करें तो याद रखिएगा इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा जो इसे एज ए ऑफिशियल डिमांड कब रखा गया, 1935 में। यानी कि 1935 में इंडियन कांग्रेस ने constituent assembly के लिए, संविधान सभा के निर्माण के लिए क्या रखा, ऑफिशियल डिमांड रखा। इस चीज को आप याद रखिएगा। याद रखेंगे इसके बाद कि द ब्रिटिश एक्सेप्टेड, यानी कि उस समय हमारे देश पे किसका शासन हुआ करता था, ब्रिटिश क्राउन का, ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा हमारे देश पर शासन होता था। तो ब्रिटिश ब्रिटिशर्स ने इस डिमांड को कब एक्सेप्ट किया, तो याद रखिएगा 1940 में। और 1940 में उन्होंने एक अगस्त प्रस्ताव रखा, अगस्त ऑफर रखा किसके सामने, भारतीयों के सामने, यानी कि बेसिकली अगर देखें तो इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के सामने। लेकिन इस अगस्त ऑफर को जो रखा 1940 में, उसे दोनों ही पार्टी ने सिरे से क्या किया, नकार दिया उसे। इस चीज को याद रखिएगा।
और याद रखिएगा इसके बाद जो अगला प्रयास किया गया इसके द्वारा ब्रिटिशर्स भारत में संविधान के निर्माण का या संविधान सभा के निर्माण का, वो याद रखेंगे कब किया गया, इन 1942, 1942 के मार्च में, 23 ऑफ मार्च 1942 को वो भारत में एक क्रिप्स मिशन को भेजते हैं, यानी कि एक क्रिप्स प्रपोजल को भेजते हैं, क्रिप्स प्रस्ताव को भेजते हैं। ये जो क्रिप्स, क्रिप्स प्रस्ताव, प्रस्ताव भेजा गया, क्रिप्स प्रपोजल जो भेजा गया, इसको लेकर आने वाले व्यक्ति जो थे उनका नाम था लॉर्ड स्टैफोर्ड क्रिप्स। क्या नाम था? स्टैफोर्ड क्रिप्स। वो यहां पर आते हैं और यहां पर आकर वो मुस्लिम लीग और इंडियन नेशनल कांग्रेस, इन दोनों से ये सीटों के बंटवारे को लेकर क्या करते हैं, बातचीत करते हैं, ठीक है। लेकिन इन दोनों में ही सीटों के बंटवारे को लेकर कोई मतलब ठीक ठाक बात बन नहीं पाती है, तो क्रिप्स प्रस्ताव भी क्या हो जाता है, विफल हो जाता है। यानी कि देखिए मैं फिर से आपको एक बार क्रोनोलॉजी समझा दूं। 1922 में सबसे पहले महात्मा गांधी ने फॉर्मली इसका डिमांड रखा, लेकिन याद रखिएगा सबसे पहली बार जो constituent assembly का डिमांड रखा गया था एक्चुअल में वो किसके द्वारा, 1934 में एम एन रॉय के द्वारा। उसके बाद याद रखिएगा कांग्रेस पार्टी के द्वारा यह डिमांड कब रखा गया ऑफिशियली, इन 1935। इसके बाद याद रखेंगे कि ब्रिटिशर्स ने यह डिमांड एक्सेप्ट कब करी, ब्रिटिशर्स ने यह डिमांड एक्सेप्ट करी 1940 में, किसके द्वारा, अगस्त प्रस्ताव के द्वारा। और फिर 1942 में स्टेफर्ड क्रिप्स के अंदर क्या आता है भारत में, क्रिप्स मिशन कब, मार्च 1942 में। बट यहां पर दोस्तों याद रखिएगा इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ही सिरे से इसे नकार देती है। इसके बाद आता है क्या, कैबिनेट मिशन प्लान। कब आता है कैबिनेट मिशन प्लान? यह भी 1946 में आता है। कब, मार्च, मार्च 1946 में। और याद रखिएगा यहां पर यह जो कैबिनेट मिशन है, कैबिनेट मिशन के जो हेड थे, कैबिनेट मिशन के जो हेड थे याद रखना उनका नाम था पैथिक लॉरेंस। ध्यान से समझिएगा, पैथिक लॉरेंस ये कैबिनेट मिशन के क्या थे, हेड थे, यानी कि इसके चेयरमैन थे कैबिनेट मिशन के। और इनके साथ साथ यानी कि इस कैबिनेट मिशन में कुल कितने लोग आए थे, तीन लोग आए थे। इस पॉइंट को आप लोग लिख लेंगे। कैबिनेट मिशन में कुल तीन लोग थे, तीन सदस्यों वाली समिति थी जिसके हेड हुआ करते थे लॉर्ड पैथिक लॉरेंस और बाकी के जो दो सदस्य हुआ करते थे, एक थे एबी अलेक्जेंडर, क्या नाम था एक का, एबी अलेक्जेंडर, और दूसरे कौन थे, स्टेफोर्ड क्रिप्स। यानी कि ये दोनों एज ए मेंबर इस कैबिनेट मिशन प्लान में आए हुए थे।
और जब ये आते हैं तो भारत के अंदर फिर क्या होता है, संविधान सभा के लिए, ये भारत के लिए संविधान सभा के गठन में सफल होते हैं। यानी कि इन्हीं के प्रस्तावों के तहत भारत में संविधान सभा का गठन होता है। कितने सदस्यों वाली संविधान सभा का गठन होता है? तो याद रखिएगा तीन सौ नवासी सदस्यों वाली संविधान सभा का गठन होता है। एक एक पॉइंट को आप लोगों ने अच्छे से समझना है, कोई भी बात अगर समझ में नहीं आती है तो आप लोग कमेंट में बताएंगे। तो यहां पर इस पॉइंट को आप याद रखिएगा, the members of this assembly, इसका संविधान सभा के लिए जो चुनाव हुआ याद रखिएगा वो जून जुलाई 1946 में हुआ। इसके लिए जो इलेक्शंस हुए वो जून जुलाई 1946 में हुए। और इसके सदस्य कैसे चुने गए तो यहां पर लिख देख सकते हैं कि this assembly were elected indirectly. इस पॉइंट को बहुत ही अच्छे से याद रखना है। कई बच्चों को लगता है कि संविधान सभा के जो सदस्य थे वो डायरेक्टली चुने गए थे, लेकिन नहीं, कैसे चुने गए थे? इनडायरेक्टली चुने गए थे। और कितनी जनसंख्या पर, कितने पॉपुलेशन पर एक सदस्य को चुना गया था, तो याद रखिएगा 10 लाख की पॉपुलेशन पर, 10 लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य को चुना गया था। यानी कि इसके जो सदस्य चुने गए अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए, that is by the members of the provincial assemblies, यानी जो प्रांतीय विधानसभाएं थी। जैसे अभी राज्यसभा के सदस्य को कौन चुनता है, सिंपल सी बात समझो आप, <clears throat> सिंपल सी बात आप समझो। उत्सव जी 12 बजे आपकी क्लास होगी, अभी 12 बजे क्लास है आपकी, जिसमें आ, हम आ, पॉलिटी करेंगे आज ऐप के ऊपर, है ना। कैबिनेट मिशन प्लान क्या है Kadir Sheikh ji? Cabinet mission plan को ब्रिटिश संसद के द्वारा भेजा गया था भारत में संविधान सभा के निर्माण के लिए, constituent assembly के गठन के लिए भेजा गया था भारत में। और वो भारत में आते हैं तो ये कैबिनेट मिशन जो है ना, एक कमेटी थी, एक समिति थी, जिनका कार्य था भारत में आकर संविधान सभा का निर्माण करना। और इस कमेटी के तीन सदस्य थे, जिसमें कि हेड कौन थे? पैथिक लॉरेंस, यानी चेयरमैन पैथिक लॉरेंस थे, और मेंबर्स कौन थे? एबी अलेक्जेंडर और स्टैफोर्ड क्रिप्स थे। ध्यान से समझेंगे। दूसरी बात याद रखिएगा कि इसके जो मेंबर्स इनडायरेक्टली इलेक्टेड थे, किसके द्वारा? प्रोविंशियल असेंबलीज के जो सदस्य थे, प्रांतीय विधानसभाओं के जो सदस्य थे, उनके द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने गए। और 10 लाख की जनसंख्या पर एक, एक संविधान सभा के एक सदस्य को चुना गया, ठीक है। और यहां पर जो मेथड था चुनाव का वो कौन सा था? वही सिंगल ट्रांसफरेबल वोट और प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, जिसका वर्तमान में प्रयोग होता है किसमें? राष्ट्रपति के चुनाव में, उपराष्ट्रपति के चुनाव में, राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव में, है ना। वहां पर सिंगल ट्रांसफरेबल वोट आपका proportional representation single transferable vote system का ही यूज होता है, आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। क्लियर है पॉइंट यहां तक? यानी कि यहां पर जो सदस्य चुने गए थे इसी proportional representation single transferable vote system के द्वारा ही चुने गए थे। क्लियर है? सुनीता जी, कल आपकी जो है आपकी इकोनॉमिक्स की क्लास होगी, है ना। देखिए मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे ये तीन दिन आपकी पॉलिटी रहेगी और थर्सडे एंड फ्राइडे ये दो दिन आपकी इकोनॉमिक्स की क्लास होगी। ठीक है, सेशन को सभी बच्चे शेयर भी करिए, सभी बच्चे सेशन को लाइक भी करें। कादिर शेख जी आपका डाउट क्लियर हुआ। इसके बाद याद रखेंगे कि यहां पर जो इसका पर्पस क्या था, what is the purpose behind the constitution of constituent assembly. तो इसका जो पर्पस था वो था भारत के लिए एक संविधान का क्या करना, निर्माण करना। ठीक है, formation of constitution for the India. ठीक है, ये इसका मेन पर्पस हुआ करता था। यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो आप लोग बता सकते हैं, फिर हम लोग अगले मुद्दे पर मूव करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट पर हम लोग मूव करने वाले हैं। देखिए मैं जितने भी पॉइंट्स आप लोगों को बता रहा हूं, आप इन सभी पॉइंट्स को ध्यान से सुनेंगे, इन सभी पॉइंट्स को आप लोग लिखेंगे भी। बाकी इसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, हाँ, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। तो बट इसे जो भी मैं एक्स्ट्रा पॉइंट्स जैसे बता रहा हूं उन पॉइंट्स को आप लोग साथ साथ नोट डाउन करते रहिए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं, अगले पॉइंट पर चलते हैं। तो देखते हैं अगला पॉइंट। जितने भी जो भी सवाल बन सकता है, अगर आपने ये पूरा लेक्चर देख लिया तो इससे रिलेटेड जितने भी सवाल बनेंगे आप इजीली उसे कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला पॉइंट कि इसका कंपोजिशन क्या था, ठीक है ना, constituent assembly का क्या कंपोजिशन था उसकी हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहली बात याद रखिएगा कि ये कब कॉन्स्टिट्यूट हुआ, 1946 में। ठीक है, कब, 1946 में इसका गठन हुआ था। ठीक है, टोटल स्ट्रेंथ इसका कितना था दोस्तों, 389। जो पहली बार संविधान सभा का जो गठन हुआ था उसका कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी, 389 थी। लेकिन याद रखिएगा इसमें से 296 मेंबर कहां से चुने गए थे, ब्रिटिश इंडिया से, यानी कि ब्रिटिश भारत से चुने गए थे। ब्रिटिश इंडिया हम लोग उसे कहते थे जहां पर अंग्रेजों का शासन हुआ करता था। जहां पर अंग्रेजों का शासन होता था उसे हम लोग क्या कहते थे, ब्रिटिश इंडिया कहते थे। ठीक है, और जहां पर जो आपके मतलब राजा वगैरह हुआ करते थे, जहां पर राजाओं का शासन हुआ करता था उसे हम लोग बोलते थे रियासत, है ना, प्रिंसली स्टेट कहते थे। ठीक है, वहां से कितने सदस्य चुने गए, 93 मेंबर्स जो चुने गए वो प्रिंसली स्टेट से चुने गए। ठीक है, यानी कि आपको यह तो पता चला कि 296 मेंबर जो है वो कहां से इलेक्ट हुए, ब्रिटिश प्रोविंस से। और जो ये थ्री मेंबर हुए वो कहां से चुने गए? प्रिंसली स्टेट से। आप कहेंगे कि सर ये जो प्रिंसली स्टेट थे इसमें तो कोई मतलब सदस्य होते नहीं थे, यहां पर तो कोई प्रोविंशियल असेंबली नहीं हुआ करती थी, तो यहां पर के सदस्य कैसे चुने गए फिर, है ना। जैसे मैंने क्या ब्रिटिश प्रांत में क्या हुआ करता था, प्रोविंशियल असेंबली हुआ करता था, और प्रोविंशियल असेंबली के जो सदस्य थे उन्होंने अप्रत्यक्ष रूप से चुनकर भेजा। 10 लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य को भेजा गया, कहां पर? संविधान सभा में। लेकिन यहां पर याद रखेंगे जो आपके प्रिंसली स्टेट से जो 93 मेंबर्स भेजे गए थे, इनको प्रिंसली स्टेट के जो राजा हुआ करते थे उनके द्वारा नॉमिनेट किया गया था। उनके द्वारा क्या किया गया था? नॉमिनेट किया गया था, मनोनीत किया गया था। इसका मतलब क्या है कि जो संविधान सभा के जो सदस्य थे वो पार्शियली तो इलेक्टेड थे, यानी कि कुछ सदस्य ऐसे थे, यानी कि 296 मेंबर ऐसे थे जिनको इनडायरेक्टली चुनकर भेजा गया था। बाकी 93 मेंबर्स ऐसे थे जिनको नॉमिनेट किया गया था किसके द्वारा? प्रिंसली स्टेट के राजाओं के द्वारा। ठीक है, यानी कि संविधान सभा के सदस्य पार्शियली इलेक्टेड एंड पार्शियली क्या थे? नॉमिनेटेड थे। सेम अभी हमारा राज्यसभा में भी होता है ना, याद करिए जो वर्तमान में हमारा राज्यसभा है, राज्यसभा के अंदर भी यही कहानी है कि 233 मेंबर जो है इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं by MLAs of the state, and 12 member जो होते हैं वो क्या होते हैं? नॉमिनेटेड होते हैं बाय प्रेसिडेंट। क्लियर है पॉइंट? तो ये चीज आप याद रखना। अगले पॉइंट की बात करता भी, ये जो 296 सीट है ना, इस 296 सीट में भी याद रखिएगा 292 सीट जो था एलोकेट किया गया था, जो कि किसके अंदर आता था? गवर्नर के प्रोविंस के अंदर आता था। और आपका चार सदस्य जो आते थे वो कहां से आते थे? Chief commissioners province. Chief commissioner province उस समय क्या हुआ करता था, याद रखिएगा चीफ कमिश्नर प्रोविंस जैसे वर्तमान में यूनियन टेरिटरीज होते हैं, जैसे वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश हैं like Puducherry, like Chandigarh, like Andaman and Nicobar, like Delhi, है ना। उसी तरह उस समय भी क्या हुआ करता था, जो चीफ आपका कमिश्नरी हुआ करता था या चीफ कमिश्नर प्रोविंस जो हुआ करता था उस समय का यूनियन टेरिटरी हुआ करता था। ठीक है, तो याद रखिएगा 292 सीट जो था वो एलोकेट किया गया था ब्रिटिश इंडिया को, जहां पर कि प्रोविंस हुआ करता था वो प्रोविंसेस को किया गया था, और चार जो है चीफ कमिश्नर्स के प्रोविंस को किया गया था। इस चीज को भी आप याद रखेंगे। यहां पर देखिए लिखा गया seats were allocated based in proportion to their respective population, यानी कि जो रिस्पेक्टिव पॉपुलेशन था उसके आधार पर सीटों का आवंटन हुआ था। और कितने लाख की जनसंख्या पर भाई साहब, तो याद रखना है 10 लाख की जनसंख्या पर, 10 लाख की जनसंख्या पर, इस चीज को याद रखना है। उत्सव जी आज आपकी 12 बजे जो है क्लास है, है ना, 12 बजे क्लास है आज आपकी ऐप पर, ठीक है।
सेशन को सभी बच्चे लाइक करिए, सभी बच्चे सेशन को शेयर भी करें। देखिए यहां पर देखिए, seats allocated to each British province were to be decided among the three principal communities, यानी कि तीन प्रिंसिपल कम्युनिटीज को यहां पर क्या दिया गया था, आपको सीटें आवंटित करी गई थी, तीन यहां पर उनको। इस चीज को याद रखिएगा, थ्री कम्युनिटीज, तीन समुदाय के लोगों को ही सीटें आवंटित की गई थी। किसे किसे? मुस्लिम्स को, सिख्स को और किसे? जनरल यानी सामान्य वर्ग के लोगों को। अगर आपसे यहां पर क्रिश्चियन दे दे तो नहीं, क्रिश्चियन को नहीं की गई थी। और ऐसे सवाल दिए जाते हैं आपके एग्जाम में। तीन ही समुदाय के लोगों को, एक सामान्य समुदाय, एक मुस्लिम समुदाय और सिख समुदाय के लोगों को सीटें दी गई थी, याद रखिएगा। Representatives of the each communities were to be elected by members of that community in the provincial legislative assembly and voting was to be the method of proportional representation by means of single transferable vote. यानी कि जो इसके सदस्य थे, जैसे मुस्लिम, मुस्लिम के मेंबर्स जहां से चुनकर आए, ध्यान से मेरी बात को समझेंगे, <clears throat> जहां पर मुस्लिम सदस्य चुनकर आए तो वहां पर मुस्लिम से क्या करते थे, उनको चुनकर, चुनकर भेजते थे, वही इलेक्ट करते थे। जो सिख कम्युनिटी के लोग हैं, जो सिख कम्युनिटी के सदस्य चुनकर आए, उनको सिखों के द्वारा ही चुनकर भेजा गया, है ना। और जनरल कम्युनिटी के लोगों को जनरल कम्युनिटी के लोगों ने क्या किया, चुनकर भेजा। इसके बाद याद रखिएगा कि यहां पर देखिए लिखा गया representative of princely states were to be nominated by head of these princely states. अभी अभी आपको बताया कि जो प्रिंसली स्टेट के जो मेंबर थे उनको वहां के जो राजा थे वो क्या करते थे, नॉमिनेट करते थे। वही बात यहां पर लिखी गई है, ठीक है। अब इसके बाद याद रखिएगा कि जो संविधान सभा की जो पहली बैठक होती है वो कब होती है, आप लोगों को पता होगा, नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1946 को। लेकिन इस संविधान सभा का विरोध किया गया हमेशा किसके द्वारा, मुस्लिम लीग के द्वारा। मुस्लिम लीग और ये जो प्रिंसली स्टेट के जो सदस्य थे, इन्होंने शुरू से ही विरोध किया किसका, संविधान सभा का, कि हम संविधान सभा में हिस्सा नहीं लेंगे। और ऐसा हुआ भी, जब संविधान सभा की पहली बैठक हुई तो मुस्लिम लीग के सदस्य और जो कई प्रिंसली स्टेट के भी जो सदस्य थे उन्होंने संविधान सभा की पहली बैठक में हिस्सा नहीं लिया, ठीक है। इनका डिमांड था अलग से पाकिस्तान के गठन का, वो हमेशा मांग कर रहे थे किसका, कि हमें अलग से क्या चाहिए, पाकिस्तान चाहिए, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों यहां पर आप लोग कि जब क्या होता है, जब आपका माउंटबेटन प्लान के तहत, ध्यान से समझिएगा, माउंटबेटन प्लान आप लोगों ने सुना होगा, माउंटबेटन योजना, जिसके तहत भारत और पाकिस्तान को एक अलग-अलग देश बनाया गया, एक अलग-अलग देश का दर्जा दिया गया। और इस माउंटबेटन प्लान की घोषणा कब हुई थी, थर्ड ऑफ जून 1947 को।
जब पाकिस्तान अलग हुआ भारत से तो याद रखिएगा पाकिस्तान के लिए एक अलग संविधान सभा का गठन किया गया। पाकिस्तान के लिए एक अलग संविधान सभा का गठन किया गया और उसमें से याद रखिएगा जो तीन सौ नवासी सदस्य हुआ करते थे ना, उसमें से 90 सदस्य, 90 सदस्य कहां चले गए? पाकिस्तान की संविधान सभा में चले गए। कितने सदस्य? 90 सदस्य पाकिस्तान की संविधान सभा में चले गए। तो भारत की संविधान सभा में कितने सदस्य बच जाएंगे? ठीक है, 299 बच जाएंगे, क्योंकि 90 तो कहां चले गए? पाकिस्तान में। अब इस 299 में याद रखिएगा दोस्तों, इसमें से याद रखना है आपको कि जो 70 सदस्य थे वो कहां से थे? प्रिंसली स्टेट से। और याद रखिएगा 229 मेंबर जो थे वो कहां से थे? वो ब्रिटिश प्रोविंस से थे, यानी कि ब्रिटिश प्रांत से थे। इस चीज को आप याद रखेंगे कि 299 मेंबर में से 70 सदस्य कहां से थे? प्रिंसली स्टेट से। और 229 मेंबर कहां से थे? वो आपके ब्रिटिश प्रोविंस से, ब्रिटिश प्रांतों से थे। एक चीज और भी आप याद यहां पर रखिएगा, एक पॉइंट आपको और भी याद रखना है यहां पर कि ध्यान से समझेंगे आप लोग, यहां पर एक पॉइंट आपको और भी याद रखना है कि जो 389 मेंबर हुआ करते थे जब, तो इसमें कुल महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? 15 थी। ऐसे ऐसे सवाल भी आपके एग्जाम में बनेंगे। 15 महिला सदस्य हुआ करती थी तीन सौ नवासी सदस्यों में, और जब 299 मेंबर रह गई सदस्यों की संख्या, तो इसमें महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? इसमें महिला सदस्यों की संख्या 9 थी। इस चीज को भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की हम लोग चर्चा करते हैं। अगला पॉइंट याद रखिएगा यहां पर कि जो फर्स्ट मीटिंग हुआ वो कब हुआ? नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1946 को। कितने मेंबर प्रेजेंट थे? मात्र 211 मेंबर प्रेजेंट थे। देखिए 389 मेंबर में से मात्र कितने मेंबर प्रेजेंट थे? मात्र कितने सदस्य प्रेजेंट थे? 211। क्योंकि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मुस्लिम लीग और जो प्रिंसली स्टेट थे वहां के लोगों ने, वहां के सदस्यों ने इसका पुरजोर विरोध किया था संविधान सभा का, इसलिए उन्होंने इसकी मीटिंग में हिस्सा नहीं लिया था। क्लियर है पॉइंट यहां तक? सभी बच्चों को समझ में आ गया? यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताइए। सेशन को सभी बच्चे शेयर भी करिए, सभी बच्चे सेशन को लाइक भी करते रहें, जितने भी बच्चे देख रहे हैं ज्यादा से ज्यादा सेशन को शेयर करें। Muslim League did not participate in the first meeting, ठीक है, लेकिन याद रखिएगा यहां पर एलेवेंथ ऑफ दिसंबर को, 11 दिसंबर को संविधान सभा की दूसरी बैठक होती है। जब हम बात करते हैं पहली बैठक की तो नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1946 को जो हुई, इसमें क्या किया गया ध्यान से समझिएगा। जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर थे, जैसा फ्रांस के मतलब फ्रांस में जैसा हुआ करता था, फ्रांस में क्या हुआ करता था कि जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर हुआ करते थे उनको अध्यक्ष चुना जाता था। तो फ्रेंच के कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर ही जो हमारी संविधान सभा थी उसके जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर थे उनका नाम था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। इनको सबसे पहला टेम्पररी स्पीकर चुना गया, यानी कि जो पहला प्रोटम स्पीकर या पहला अस्थायी अध्यक्ष ये डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया संविधान सभा का। कब? नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1946 को। और यह बैठक हुई कहां पर? तो याद रखिएगा दोस्तों दिल्ली। दिल्ली में वर्तमान में जो आपका संसद भवन जहां पर है ना, है ना, वहां पर इसकी क्या हुई थी, बैठक हुई थी। दूसरी बात अगर करें हम लोग तो याद रखिएगा इलेवेंथ ऑफ दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक होती है और उस दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे देश के पहले राष्ट्रपति भी बनते हैं, उन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का पहला परमानेंट स्पीकर चुना गया, है ना। कब? इलेवेंथ ऑफ दिसंबर 1946 को। दूसरी बात याद रखेंगे थर्टींथ ऑफ दिसंबर 1946 को, कब? 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के सामने एक ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन रखा, एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा। अब कहेंगे सर ये उद्देश्य प्रस्ताव क्या हुआ करता था, ये उद्देश्य प्रस्ताव क्या हुआ करता था? तो उसमें लिखा गया था कि हमारे संविधान का नेचर कैसा होगा, हम किस प्रकार के संविधान का निर्माण कर रहे हैं, ये सारी बातें उन्होंने ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन में लिखी हुई थी। दूसरी बात याद रखेंगे कि इस रिजोल्यूशन को रखा कब? 13 दिसंबर 1946 को। लेकिन इसे संविधान सभा ने एडॉप्ट कब किया, यानी कि इसे पारित कब किया? 22 जनवरी 1947 को। ये दो डेट आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। क्यों याद रखना है? क्योंकि वर्तमान में जो हमारा प्रियम्बल है, एट प्रेजेंट जो हमारा प्रस्तावना है, वो इसी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का क्या है, मॉडिफाइड फॉर्म है, यानी कि इसी का संशोधित रूप है जो वर्तमान में हमारा क्या है, वर्तमान में जो हमारा दोस्तों याद रखिएगा प्रियम्बल है, ठीक है, वो इसी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का मॉडिफाइड फॉर्म है। क्लियर है यहां तक? नमस्ते रवि जी, कुणाल जी, सभी बच्चे सेशन को लाइक भी करते रहिए, सभी बच्चे सेशन को शेयर भी करते रहिए। ये बातें आपको बता दी कि टेम्पररी प्रेसिडेंट जो थे वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। कब बनते हैं? या नाइन्थ ऑफ दिसंबर को, है ना। और after elections were held doctor Rajendra Prasad ये क्या बनते हैं, हमारे परमानेंट स्पीकर बनते हैं, यानी कि परमानेंट प्रेसिडेंट बनते हैं संविधान सभा के। एच सी मुखर्जी, हरिश्चंद्र कुंवर मुखर्जी, ये दोस्तों बनते हैं क्या, वाइस चेयरमैन बनते हैं, यानी कि उपाध्यक्ष बनते हैं हमारी संविधान सभा के। और याद रखिएगा, ठीक है, जो बी एन राव हैं, बी एन राव, बेनेगल नरसिम्हा राव, है ना, ये बी एन राव हमारे संविधान सभा के क्या बनते हैं, संवैधानिक सलाहकार, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। जैसे ही माउंटबेटन प्लान क्या हुआ, पास होता है, तो मुस्लिम लीग जो विरोध कर रही थी संविधान सभा का, उन्होंने भी फिर संविधान सभा के उसमें पार्टिसिपेट करना शुरू किया। इस चीज को भी आप याद रखेंगे। क्लियर है पॉइंट? सभी को समझ में आया? क्लियर है पॉइंट? तो याद रखिएगा संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए। जब हमारा संविधान सभा जो बना, जैसे वर्तमान में संसद का अधिवेशन होता है ना, संसद का सत्र होता है ना, उसी तरह याद रखिएगा कुल कितने सत्र का आयोजन हुआ, 11 अधिवेशन हुए किसके, संविधान सभा के। और कुल कितना वक्त लगा, 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन। 2 वर्ष 11 महीने 18 दिन का वक्त लगा हमारे संविधान को बनाने में। और इस पर कुल कितने रुपए खर्च किए गए थे संविधान के निर्माण पर, तो याद रखिएगा कुल 64 लाख रुपए का खर्च आया हमारे संविधान के निर्माण पर। इस चीज को भी आप याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये। जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूं सारे पॉइंट्स जो हैं आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं। कई बार आपसे पूछा जाता है, देखिए ये बात तो सभी बच्चों को पता रहती है कि पहली बैठक कब हुई थी संविधान सभा की। तो पहली बैठक कब हुई थी दोस्तों, वो हुई थी नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1946 को। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे अंतिम बैठक कब हुई थी, सबसे अंतिम बार संविधान सभा कब मिली थी, तो वो याद रखिएगा कब मिलती है दोस्तों, 24 जनवरी 1950 को। 24 जनवरी 1950 इस दिन संविधान सभा की अंतिम बैठक होती है, यानी कि इसी दिन संविधान सभा अंतिम रूप से मिलती है, ठीक है। और आपको यह तो पता ही है कि 26 जनवरी 1950 को हमारे संविधान को पूर्ण रूप से लागू कर दिया जाता है। यहां तक किसी को भी कोई तकलीफ, कोई समस्या, कोई डाउट है तो पूछिए, फिर हम चलेंगे इसके आगे अगले पॉइंट पर। जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूं सारे पॉइंट आप लोग अच्छे से याद रखिए, क्योंकि पॉइंट ही बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब हम कल सवाल करेंगे अगली क्लास में, मतलब कल तो आपका इकोनॉमिक्स का लेक्चर होगा, जब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्लास में इससे रिलेटेड सवाल करेंगे, ठीक है, तब आपको समझ में आएगा कितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये। इन ऑल याद रखिएगा जितने भी मेंबर्स थे, टोटल कितने मेंबर्स थे, 3। टोटल कितने मेंबर्स थे आपको पता है, 299 मेंबर्स थे। 299 मेंबर्स में से जिस दिन हमारे संविधान सभा को अडॉप्ट किया गया, कब अडॉप्ट किया गया आप लोग जानते हैं, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास।
26 ऑफ नवंबर 1949 को हमारे संविधान सभा के द्वारा संविधान को अडॉप्ट किया गया था। तो इसमें से 284 मेंबर्स ने साइन किया था उसके ऑफिशियल कॉपी पर। जो हमारे संविधान का ऑफिशियल कॉपी था उस पर कितने मेंबर्स ने मात्र साइन किया था? उस पर 284 मेंबर्स में 299 मेंबर्स में से, यानी कि 15 सदस्य इससे दूर रहे थे। ये जो हमारे संविधान था लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन का अडॉप्ट कब किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, जिसमें कि क्या था? प्रस्तावना था, जिसमें क्या था? 395 आर्टिकल थे, यानी कि हमारा जो मूल संविधान था, हमारे मूल संविधान में 395 आर्टिकल थे। 8 क्या थी? अनुसूचियाँ थी। पार्ट कितने थे दोस्तों? तो पार्ट कितने थे बताइए, पार्ट कितने हुआ करते थे? हाँ जी 22। कितने हुआ करते थे? कुल 22, है ना, जिस समय हमारे संविधान को अडॉप्ट किया गया। लेकिन जब हम वर्तमान की बात करें, एट प्रेजेंट, वर्तमान की जब बात करते हैं तो दोस्तों हमारे संविधान में 450 के अराउंड आर्टिकल है, है ना, कितने? लगभग 450 आर्टिकल है। याद रखिएगा पार्ट कितने हैं, भाग कितने हैं वर्तमान में? 25 हैं। और अनुसूचियाँ कितनी हैं? याद रखिएगा 12 है। ये जो 12 अनुसूचियाँ हैं इनमें क्या-क्या है, इसके ऊपर एक लेक्चर आप लोगों का अपलोड हो चुका है, आप उस लेक्चर को जाकर देख सकते हैं online benchers यूट्यूब चैनल पर। उसमें सारे स्केड्यूल्स के बारे में मैंने इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस आपको बताई हुई है, ठीक है, तो आप उसे जाकर देख सकते हैं। चलिए, 26 नवंबर को ही चूँकि हमारे संविधान को अडॉप्ट करा गया, कब? 26 ऑफ नवंबर को, इसलिए, इसलिए यहाँ पर देखिए लिखा गया on the 26 of November 1949 the Constituent Assembly of India formally adopted the Constitution of India that came into force on 26 of November 1950। यानी कि हमारे संविधान सभा ने 26 नवंबर को अडॉप्ट करा, लेकिन लागू कब किया गया इसे पूर्णतः वो 26 जनवरी 1950 को किया गया। हालाँकि कुछ प्रोविजंस जो थे, यानी कि पार्लियामेंट के गठन से संबंधित प्रोविजन, है ना, सिटीजनशिप से संबंधित प्रोविजन, चुनाव से संबंधित प्रोविजन, ये सभी आपके 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू कर दिए गए थे, लेकिन जो पूरा संविधान था वो लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को। और ये जो आपसे कई बार सवाल भी पूछा जाता है कि जो आपका संविधान दिवस है उसे हम लोग और किस रूप में मनाते हैं, तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन डे और संविधान दिवस is also known as national law day. क्या बोलते हैं उसे? नेशनल लॉ डे के रूप में भी मनाया जाता है। इस चीज को आप याद रखेंगे, ठीक है।
अब सवाल ये उठता है कि कौन सी मंत्रालय के द्वारा, <clears throat> किस मंत्रालय के द्वारा यह संविधान दिवस का आयोजन होता है और ये कब से ये आयोजन किया जा रहा है? ये सवाल देखिए, यूपीएससी जो है आपसे इसी प्रकार के सवाल पूछती है। वो आपसे ये नहीं पूछेगी कि संविधान दिवस कब मनाते हैं, वो आपसे पूछेगी संविधान दिवस का आयोजन किसके द्वारा, तो याद रखिएगा ministry of social justice and empowerment. और याद रखिएगा ये कब से मनाया जा रहा है, तो फ्रॉम 2015, 2015 से इस संविधान दिवस का आयोजन किया जा रहा है। इस चीज को भी आप याद रखेंगे। इसके बाद की बात करें हम लोग तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है वो इंग्लिश में भी लिखा गया है ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन, और हिंदी में भी लिखा गया है। लेकिन जो हमारे संविधान का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो कहां से, यानी कि हमारे संविधान में जो सबसे ज्यादा बातें ली गई है वो कहां से ली गई है दोस्तों, वो ली गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से। ये मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूं। जब हम लोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पढ़ा था जब हम लोगों ने, तब भी मैंने बताया था कि जो हमारे संविधान का मेन सोर्स है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो क्या है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। याद रखिएगा, कई बार आपसे सवाल पूछा जाता है कि संविधान सभा के द्वारा हमारे संविधान सभा के द्वारा हमारे नेशनल फ्लैग को कब अडॉप्ट किया गया, तो हमारे संविधान सभा के द्वारा नेशनल फ्लैग को अडॉप्ट किया गया था 22 जुलाई 1947 को। और हमारे नेशनल फ्लैग को डिजाइन किसने किया था, हमारे नेशनल फ्लैग को डिजाइन किया था पिंगली वेंकैया ने। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पिंगली वेंकैया ने दोस्तों हमारे संविधान मतलब हमारे नेशनल फ्लैग को क्या किया था, डिजाइन करा था। और इसे संविधान सभा ने अडॉप्ट कब करा था, 22 जुलाई 1947 को। नेशनल सॉन्ग यानी कि राष्ट्रीय गीत, ये क्या है, वंदे मातरम, ये हमारा नेशनल सॉन्ग है, याद रखिएगा। और नेशनल एंथम क्या है, नेशनल एंथम है जन गण मन, जो किसके द्वारा लिखी गई है, रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो national flag, national song and national anthem, इस दोनों को कब अडॉप्ट किया, इस दोनों को अडॉप्ट किया 24 जनवरी 1950 को। दोनों को ही अडॉप्ट किया गया था 24 जनवरी 1950 को। इस चीज को आप याद रखिएगा, ठीक है। अगले पॉइंट पर चलते हैं हम लोग, अगले पॉइंट की बात करते हैं, नेक्स्ट मुद्दे की बात करें। चलिए यहां पर देख सकते हैं कि क्या क्या किसके रिलेटेड, सिटीजनशिप अभी अभी आपको बताया, इलेक्शन से रिलेटेड, प्रोविजनल पार्लियामेंट से रिलेटेड और टेम्पररी प्रोविजंस जो थे कुछ, उसे आपका कब लागू कर दिया गया, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, है ना। अभी अभी आपको बताया था कि इलेक्शन से रिलेटेड, प्रोविजनल पार्लियामेंट से रिलेटेड और सिटीजनशिप से रिलेटेड जो प्रावधान थे उसे उसी दिन लागू कर दिया गया था, ठीक।
याद रखिएगा, जब constituent assembly के कंपोजिशन की बात करी जाती है तो सबसे ज्यादा सदस्य कहां से चुनकर आए थे? यूनाइटेड प्रोविंस से चुनकर आए थे सबसे ज्यादा सदस्य। कितने? 55। उसके बाद मद्रास से कितने? 49। उसके बाद बिहार से कितने? 36। ठीक है, प्रांतों में सबसे ज्यादा सदस्य जो चुनकर आए थे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। ठीक है, जो संविधान सभा में सबसे ज्यादा सदस्य कहां से चुनकर आए? वो आए प्रांतों में सबसे ज्यादा कहां से? यूनाइटेड प्रोविंस से, फिर मद्रास से, फिर बिहार से 36 सदस्य थे। लेकिन जब बात करते हैं दोस्तों प्रिंसली स्टेट की, तो मैसूर से सबसे ज्यादा सदस्य चुनकर आए थे कितने? 7 सदस्य मैसूर से चुनकर आए थे, याद रखिए। बी आर अंबेडकर जो कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन हुआ करते थे, उनको कहा जाता है फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि भारत के संविधान का जो पिता है ना, वो किसे कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को, जो कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष हुआ करते थे। इसके बाद की बात करें तो याद रखिएगा फर्स्ट ड्राफ्ट जो था कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, यानी कि ड्राफ्ट यानी कि जो आपका मतलब पता है आपको हमारे संविधान के अंदर जब हमारा संविधान बना, बना बन रहा था उसके दौरान आपका लगभग 2000 बार लगभग संशोधन हुआ था हमारे संविधान में, 2000 टाइम्स अमेंडमेंट हुआ था। ठीक है, जब पूरे संविधान के बनने की प्रक्रिया में यानी उतनी बार सुधार की गई उसमें। तो जो पहला ड्राफ्ट जो तैयार हुआ था वो पब्लिश कब हुआ? 1948 में। पूरा मतलब संविधान का जो ड्राफ्ट बनकर तैयार हो गया वो 1948 में तैयार हो गया, पब्लिश हो गया कब? फरवरी 1948 में। और ये प्रिपेयर किसके द्वारा किया गया था दोस्तों? तो याद रखिएगा ड्राफ्ट को जो तैयार किया गया था वो किया गया था बी एन रॉ के द्वारा, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे, जो कि संवैधानिक सलाहकार थे, हम लोगों ने अभी अभी पढ़ा था। और अभी अभी आपको बताया कुल 64 लाख रुपए यानी कि 6.4 मिलियन रुपीस जो थे वो क्या हुए थे, इसके ऊपर खर्च किए गए थे भारतीय संविधान के निर्माण के ऊपर। नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। देखिए बी आर अंबेडकर जो थे, इन्होंने मतलब देखिए ड्राफ्ट को तैयार किसने किया, draft were prepared by whom, तो याद रखिएगा वो किसके द्वारा तैयार हुआ था, वो तैयार हुआ था बी एन रॉ के द्वारा। लेकिन इसे सबसे पहले इंट्रोड्यूस कब किया फाइनल ड्राफ्ट को कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, constituent assembly में नवंबर 448 को फॉर फर्स्ट रीडिंग, यानी फर्स्ट रीडिंग के लिए उसे संविधान सभा के सामने कब रखा गया? 4 नवंबर 1948 को। किसके द्वारा? बी आर अंबेडकर के द्वारा। ठीक है, जो सेकेंड रीडिंग जो हुआ, सेकेंड रीडिंग है ना, ये नवंबर 15 1948 में स्टार्ट हुआ और ये समाप्त कब हुआ? अक्टूबर 17 1949 में। और थर्ड रीडिंग जो हुआ वो स्टार्ट कब हुआ? नवंबर 14 उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। और आपको पता ही है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे संविधान को फिर अडॉप्ट ही कर लिया गया था। यानी कि कुल कितनी रीडिंग हुई? तीन रीडिंग हुई थी। फर्स्ट रीडिंग कब हुई? तो नवंबर 4 1948 को स्टार्ट हुई। दूसरी रीडिंग कब स्टार्ट हुई? तो 15 नवंबर 1948 को स्टार्ट हुई। सबसे ज्यादा दिन तक चली थी ये रीडिंग। इसमें मतलब पूरा क्लाउज बाय क्लाउज कंसिडरेशन हो रहा था इस रीडिंग में। जितने आर्टिकल्स हैं, आर्टिकल्स में क्लाउज है, सब क्लाउज है, पता है ना आपको, जितने भी आर्टिकल्स हैं उसके अंदर क्लाउज है, क्लाउज के बाद सब क्लाउज भी है। तो इसमें क्लाउज बाय क्लाउज कंसीडर किया जा रहा था, कहीं कुछ गड़बड़ी तो नहीं है, तो इसलिए इसमें सबसे ज्यादा वक्त लगा था। और थर्ड रीडिंग जो हुआ था इस ड्राफ्ट का, वो कब हुआ था? नाइन नवंबर 14 1949 को। Doctor Sachchidanand Sinha the oldest member was elected as the temporary president, आपको बताया था, of the assembly following the French practice. किस प्रैक्टिस को अपनाया था? फ्रेंच प्रैक्टिस को अपनाया था, याद रखिएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कई बच्चों को लगता है कि ब्रिटिश प्रोविंस को अपनाया था हमने। आपके सवाल में भी ऐसे ही ब्रिटिश प्रोविंस ही लिखा रहेगा, लेकिन हमने अपनाया था किस किसे? फ्रेंच प्रैक्टिस को अपनाया था, याद रखिएगा, ठीक है। सेशन को सभी बच्चे शेयर भी करें, सभी बच्चे सेशन को लाइक भी करें, है ना। हरिओम जी, उसके लिए आप एनसीईआरटी की किताब ले सकते हैं और एक किताब है रमेश कुमार की बुक आती है, आप वो पढ़ लीजिए, ठीक ठाक बुक है, मतलब बेसिक आपको ठीक ठाक क्लियर हो जाएगा। The constitution makers had gone through the constitution of about, कितने कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन को उन्होंने देखा? 60 देश के संविधान को उन्होंने पढ़ा और इस 60 देश के संविधान से कुछ ना कुछ चीजें हमारे देश के संविधान में ली गई। इसलिए तो कहते हैं ना, जो हमारे देश का संविधान है वो पूरे वर्ल्ड का सबसे क्या है, लार्जेस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है हमारे देश का, है ना। हमारे दे, हमारे देश का जो संविधान है विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, है ना। इसके बाद याद रखिएगा, जो हमारे संविधान का जो फ्रंट कवर आप जो देखते हैं, ठीक है ना, जो हमारे संविधान का जो फ्रंट कवर है उसको किन्होंने तैयार किया था, किन्होंने डिजाइन किया था, तो याद रखिएगा वो डिजाइन किया था एक बंगाली पेंटर थे जिनका नाम था नंदलाल बोस। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको किताबों में जनरली नहीं मिलेगी देखने को, है ना, और यहीं से आपसे सवाल पूछती है यूपीएससी।
जो पहला जो कवर पेज है हमारे संविधान का, वो उसका जो डिजाइन तैयार किया था नंदलाल बोस ने किया था। प्रियम्बल यानी प्रस्तावना वाला जो पेज है उसे डिजाइन और डेकोरेट किसने किया था? वो किया था एक पेंटर थे जिनका नाम था व्यवहर राम मनोहर सिन्हा, उन्होंने किया था, जो कहां के थे? जबलपुर के थे। ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। व्यवहर राम मनोहर सिन्हा जबलपुर के, इन्होंने इसे किया था। क्लियर है पॉइंट? इसके बाद की बात करते हैं, यानी कि प्रियम्बल वाला पेज किन्होंने डिजाइन किया? राम मनोहर सिन्हा जी ने। जो आपका फ्रंट पेज है उसे किसने डिजाइन किया? नंदलाल बोस जी ने, है ना। इसके आगे की बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट पॉइंट याद रखेंगे, जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा, जो हमारा वर्तमान, जो मतलब मूल संविधान है, है ना, जो हमारा मूल संविधान है वो दोस्तों किसमें लिखा, वो किसमें हैंड रिटन है, वो हाथ से लिखा गया है वो। और ये किसने लिखा है? ये लिखा है प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो हमारा मूल संविधान है वो लिखित रूप में है और उसे लिखा किसने है? प्रेम बिहारी नारायण रायजादा जी ने लिखी है। इस चीज को आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। The original Constitution of India is kept in a special helium filled case in the library of the Parliament of India. यानी कि जो हमारा मतलब जो संविधान है, मूल संविधान, उसे हीलियम फील्ड केस में रखा गया कहां पर? पार्लियामेंट की लाइब्रेरी में। There were nine five female member of the Constituent Assembly. जो 299 मेंबर थे उसमें आपको बताया था, जो 299 मेंबर थे उसमें 9 फीमेल मेंबर हुआ करती थी, और उसमें जो प्रमुख थी राजकुमारी अमृत कौर, हंसा मेहता, दुर्गाबाई देशमुख, है ना, दक्षियानी वेलायुधन एंड जी दुर्गाबाई, ये कुछ प्रोमिनेंट मेंबर्स थी, 9 फीमेल मेंबर्स जो हुआ करते थे उसमें से। तो ये नाम आपको याद रखने हैं क्योंकि आपसे यहां से भी सवाल बन सकते हैं। ठीक है, आज से योग वशिष्ठ जी क्लास स्टार्ट होगी 12 बजे से, 12 बजे से क्लास स्टार्ट हो जाएगी आज से, है ना। 12 बजे आपकी पॉलिटी की क्लास है। B R Ambedkar recognized as the father of the Constitution of India, ये पॉइंट हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। अब दोस्तों देखिए, एक आपका constituent assembly हुआ करता था, सॉरी ड्राफ्टिंग कमेटी हुआ करता था। हम लोग अब बात करेंगे ड्राफ्टिंग कमेटी की। सेशन आप लोगों को दोस्तों अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है सेशन में, तो सेशन को आप सभी बच्चे शेयर करिए, सभी बच्चे सेशन को लाइक करें, क्योंकि जितना इंफॉर्मेटिव सेशन है ना ये, आप जब नेक्स्ट लेक्चर देखोगे ना, जिस दिन हम सवाल करेंगे, तब आपको लगेगा कि अच्छा एक एक सवाल आपके बनेंगे। अगर आप ये पूरा लेक्चर अच्छे से देख लेते हैं तो एक एक सवाल आपके बनेंगे। कोई भी एग्जाम से आप इस टॉपिक से सवाल उठा लेना, ठीक है ना। यूपीएससी का प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस उठा के आप देख लेना, सीडीएस के आप संविधान सभा से रिलेटेड सारे सवाल उठाकर देख लेना, है ना। सीएपीएफ या कोई भी यूपीएससी का पेपर हो, सारे सवाल आपके बनेंगे इजीली। ड्राफ्टिंग कमेटी की बात करते हैं दोस्तों तो टोटल मेंबर कितने थे? सात। इसका गठन कब हुआ था? Twenty ninth of August, twenty ninth of August 1947 को इसका क्या हुआ था? ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन हुआ था। ठीक है, याद रखेंगे इसका काम क्या था? ड्राफ्ट को तैयार करना। और ड्राफ्ट को अभी अभी बताया, तैयार किया भी था किसने? बीएन राव ने किया था। यहां पर दोस्तों सात सदस्य थे, जो एक तो बी आर अंबेडकर थे, चेयरमैन थे, फिर एन गोपाल स्वामी अयंगर थे, आलादी कृष्णा स्वामी अय्यर थे, के एम मुंशी थे, सैयद सादुल्ला थे, एन माधव राव थे। बाद में इनका मतलब इन्होंने जो जगह लिया था बी एल मित्तर का लिया था, जिन्होंने रिजाइन कर दिया था अपने बीमार स्वास्थ्य के कारण, है ना। टीटी कृष्णामाचारी फिर बने, इन्होंने रिप्लेस किया था डीपी खेतान को, जिनकी मृत्यु हो गई थी 1948 में। तो ये सात सदस्य हुआ करते थे ड्राफ्टिंग कमेटी के, इस चीज को आप याद रखना। इसका गठन कब हुआ था? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त 1947 को हुआ था। इस चीज को भी आप याद रखिएगा, यहां से भी आपसे सवाल, बहुत ज्यादा सवाल बनते हैं, खास करके इन पॉइंट से। एन माधव राव ने किन्हें रिप्लेस किया, टीटी कृष्णामाचारी ने किन्हें रिप्लेस किया, इसका कब गठन हुआ, इसके चेयरमैन थे, कुल कितने सदस्य थे, ये सारी बातें आपसे पूछी जाती है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं दोस्तों, तो याद रखेंगे कि हमारे संविधान सभा में, जो हमारी संविधान सभा थी उसको बनाने के लिए कुल कितनी समितियों का निर्माण हुआ था? 22 समितियों का। कुल कितनी समितियां थी दोस्तों? कुल 22 समिति थी, याद रखिएगा। टोटल कमेटी जो थी वो 22 थी। उसमें कुछ प्रमुख समितियों की मैं बात करूं तो drafting committee B R Ambedkar उसके हेड थे। Union power committee Jawaharlal Nehru, union constitution committee Jawaharlal Nehru, यानी यूनियन से रिलेटेड जो कमेटी थी उसके अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। सिंपली अगर आपसे पूछते हैं कि सिर्फ अगर आपसे पूछते हैं कि स्टेट्स कमेटी, स्टेट्स कमेटी के हेड कौन थे, तो वो भी जेएल नेहरू थे। सिर्फ स्टेट्स कमेटी अगर आपसे पूछा जाता है तो। प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी यानी प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? वल्लभ भाई पटेल, ठीक है ना। फंडामेंटल राइट्स, माइनॉरिटीज और ट्राइबल एंड एक्सक्लूडेड एरियाज से जो संबंधित जो समिति थी उसके अध्यक्ष कौन थे? वल्लभ भाई पटेल। फंडामेंटल राइट्स और प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, इसके जो सदस्य थे, इसके जो मतलब हेड थे वो वल्लभ भाई पटेल थे। फंडामेंटल राइट्स के ऊपर जो सब कमेटी थी उसके अध्यक्ष कौन थे? जेबी कृपलानी थे। माइनॉरिटीज के ऊपर जो सब कमेटी थी उसके हेड कौन थे? हरेंद्र कुंवर मुखर्जी, एचसी मुखर्जी थे। नेशनल फ्लैग कमेटी बहुत इंपॉर्टेंट है, राजेंद्र प्रसाद। लैंग्वेजेस कमेटी इसके कौन थे? मौत, Moturi Satyanarayan.
Order of business committee, order of business committee का मतलब क्या? जो आपका कार्य संचालन समिति जिसे हम बोलते हैं, ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी कौन थे उसके? के एम मुंशी। अगर आपसे पूछा जाए स्टीयरिंग कमेटी, स्टीयरिंग कमेटी के कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, है ना, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। याद रखिएगा इन सभी पॉइंट को, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्लियर है? चलिए अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट कमेटी थी हमारे संविधान सभा की। अब देखिए, जब हमारा संविधान बना तो उसके साथ साथ क्या हुआ, उसके साथ साथ एक अंतरिम सरकार का भी गठन हुआ। अंतरिम सरकार का भी गठन किया गया, इंटरिम गवर्नमेंट का। और उस इंटरिम गवर्नमेंट में जो प्रेसिडेंट यानी वायसराय या वायसराय कह लीजिए, वो कौन थे? वो तो आपके माउंटबेटन ही थे। लेकिन साथ ही साथ जो आपके अलग-अलग मिनिस्टर्स जो बने वो कौन बने, यहां से आपसे सवाल बनते हैं। तो ये पॉइंट्स आप लोग याद रखिएगा कि सबसे पहले जो आपके वाइस प्रेसिडेंट यानी कि जो जवाहरलाल नेहरू जो थे वो एक तो उपाध्यक्ष थे इंटरिम गवर्नमेंट में, है ना, एग्जीक्यूटिव काउंसिल के उपाध्यक्ष थे। एक्सटर्नल अफेयर्स यानी कि विदेश मंत्री और कॉमनवेल्थ रिलेशंस के जो मिनिस्टर थे वो जवाहरलाल नेहरू बने। गृह मंत्री, होम अफेयर्स, सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन बने? वल्लभ भाई पटेल बने। एग्रीकल्चर एंड फूड, खाद्य एवं कृषि मंत्री कौन बने? राजेंद्र प्रसाद बने। एजुकेशन एंड आर्ट में सी राजगोपालाचारी बने। डिफेंस ये कौन बने? बलदेव सिंह बने। इंडस्ट्रीज एंड सप्लाई कौन बने? सी राजगोपालाचारी बने। लेबर कौन बने? श्रम मंत्री जब Jagjivan Ram. Railway and communication ये कौन बने? असफ अली या Aruna Asaf Ali. Work mines and power कौन बने? सी एच भाभा, है ना। अंतरिम सरकार जो बनी उस अंतरिम सरकार में ये मंत्री बने। एक तो याद रखिएगा वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर कौन बनते हैं? तो वो बनते हैं आपके कौन? तो याद रखिएगा पहली अंतरिम सरकार में जॉन मथाई बनते हैं, बाद में उनका स्थान लेते हैं लियाकत खान, जब मुस्लिम लीग भी सरकार में शामिल होती है। फिर लॉ मिनिस्टर कौन बने? तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, लॉ मिनिस्टर कौन बने होंगे? बी आर अंबेडकर साहब बने थे। ठीक है, ये बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन थी constituent assembly संविधान सभा के बारे में। यहां तक किसी भी छात्र को कोई समस्या हो, कोई डाउट हो, कोई परेशानी है तो आप लोग बता सकते हैं। ठीक है, किसी को यहां तक कोई दिक्कत हो, कोई समस्या हो तो आप लोग बता दीजिए। ठीक है, तो जितना आपको संविधान सभा में आज मैंने करवाया, constituent assembly में जितनी बातें आज हम लोगों ने करी, इससे रिलेटेड सवाल हम करेंगे जो मंडे का लेक्चर होगा इंडियन पॉलिटी का उसमें, क्योंकि कल आपकी इकोनॉमिक्स की क्लास होगी और इकोनॉमिक्स की क्लास में हम लोग जो बेसिक ऑफ इकोनॉमी है उसके हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट यानी कि कुछ बेसिक सवाल करेंगे हम लोग कल की क्लास में। ये देखिए, आपको ये भी पूछा जाता है कि कब इसका गठन हुआ था, तो ये याद रखिएगा सेकेंड ऑफ सितंबर 1946 को हुआ था अंतरिम सरकार का, पहली अंतरिम सरकार का जो गठन हुआ था। ठीक है, यहां तक किसी को कोई समस्या, परेशानी, दुविधा है तो बताइए। हाँ जी, यहां तक किसी को कोई दिक्कत हो, समस्या हो तो आप लोग बता सकते हैं। और दोस्तों सेशन को आप लोग शेयर भी करिए, सभी बच्चे सेशन को आप लोग लाइक भी करें। मंडे को जो मैं सेशन कराऊंगा इससे रिलेटेड एमसीक्यूज का 30 कुल, कुल सवाल होंगे, कुल 30 क्वेश्चंस होंगे। मैं यही चाहूंगा कि उसमें आपसे किसी भी बच्चे से एक भी सवाल गलत ना हो, क्योंकि सारे सवाल आपके यहीं से रहेंगे, है ना। तो सभी बच्चे सेशन को एक बार शेयर कर दीजिएगा, सभी बच्चे सेशन को लाइक कर दीजिएगा, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और आज से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो रही है, तो आप लोग दोस्तों अपने मतलब, अ, बैच से आप लोग क्या कहते हैं जुड़ सकते हैं, और जो बैच को आप लोग परचेज कर लीजिए और कॉल करके, ताकि आज से उसकी क्लासेस स्टार्ट हो रही है। ठीक है, किसी का कोई डाउट है तो बताइए। हाँ जी, नहीं है डाउट? आज से योग वशिष्ठ जी स्टार्ट हो जाएगी 12 बजे से क्लास ऐप पे। एक मिनट, हाँ जी बताएं। यूट्यूब पर आपको फ्री क्लासेस मिलती रहेगी, है ना। मैंने जैसे बताया constituent assembly आज कराया ना, इससे रिलेटेड सवाल करेंगे हम मंडे को, फिर उसके आगे की थ्योरी जो भी हम लोग करेंगे, सारा कुछ करेंगे, चिंता बिल्कुल मत करिए। सेशन को बस आप लोग शेयर करिए, सभी बच्चे सेशन को लाइक करते रहें, है ना। चलिए तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग, हाँ डेली यही रहेगी, डेली 10 बजे ही टाइम रहेगी यूट्यूब पर। कल आपकी इकोनॉमिक्स की क्लास होगी, कल और परसों इकोनॉमिक्स की क्लास होगी, ठीक है। चलिए तो सेशन को आप लोग दोस्तों शेयर करेंगे, सभी बच्चे सेशन को लाइक करेंगे, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, कल की क्लास में इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स के सेशन के साथ। तब तक के लिए सभी लोगों का धन्यवाद। Bye bye, take care and have a good day.